हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? मैं Bhuvan Taragi the law talks में फिर एक बार आपका स्वागत करता हूं। फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो के अंदर हम डिस्कशन करने वाले हैं एक छोटी सी amendment जो कि 1 जून 2022 में ministry of corporate affairs ने अनाउंस की है। तो फ्रेंड्स, चलिए देखते हैं क्या है ये amendment. ये जो amendment है ये companies appointment and qualification of directors amendment rule 2022 है, जिसके अंदर रूल नंबर 8 है, उसके अंदर एक और प्रोवाइजो ऐड कर दिया गया है, नया इंसर्ट कर दिया गया है। तो रूल 8 किसके बारे में बात करता है? बेसिकली रूल 8 जो बात करता है वो बात करता है consent of a director at the time of appointment. मतलब कोई director appoint होता है तो उसको एक कंसेंट देनी होती है dir-2 के फॉर्म में। तो उस फॉर्म के अंदर amendment की गई है। अब वो amendment क्या है चलिए देख लेते हैं। फ्रेंड्स, जैसे कि आपको पता है कि जैसे ही director appoint होगा तो वो अपनी कंसेंट देगा कि मैं director बनना चाह रहा हूँ, ये मेरा डिन है, और company क्या करती है उस कंसेंट को फाइल करती है आरओसी में, कौन से फॉर्म के अंदर, dir-12 के अंदर जब appointment होता है। तो अब जो है कंसेंट के साथ जो पर्सन appoint हो रहा है एज ए director, उसको क्या देना है, एक necessary Security Clearance देनी है ministry of Home affairs से। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया उस पर्सन को सिक्योरिटी Clearance इशू करेगी जो पर्सन कहाँ रहता है, ऐसे नेशन के अंदर जिसके लैंड बॉर्डर जो हैं वो शेयर होते हैं इंडिया के साथ। अब वो कौन-कौन से, अ, कंट्रीज़ हैं, पाकिस्तान, चाइना, भूटान, श्रीलंका। तो ये जो कंट्रीज़ हैं, बांग्लादेश, ये जो कंट्रीज़ हैं जिनके लैंड बॉर्डर जो हैं वो शेयर होते हैं इंडिया के साथ, तो ऐसी कंट्री में रहने वाले जितने भी लोग हैं, अगर वो इंडिया में किसी company के अंदर director बनना चाहते हैं तो उनको एक सिक्योरिटी Clearance लेना पड़ेगा। कहाँ से, ministry of Home affairs से। तो ये एक नया प्रोवाइजो ऐड कर दिया गया है रूल 8 के अंदर। तो चलिए एक बार देख लेते हैं रूल 8 क्या कहता है। फ्रेंड्स, रूल 8 कहता है consent to act as a director. तो हर पर्सन को जो भी appoint होना चाहता है एज ए director, फर्निश करेगा consent in writing to act as such in form dir-2, provided that the company shall within 30 days के अंदर dir-12 के अंदर किसको फाइल करेगी, आरओसी को उस कंसेंट को फाइल कर देगी। अब उसमें एक और प्रोवाइजो जो ऐड किया है वो आपको मैंने अभी बता दिया है कि उस, उसके अंदर उस कंसेंट के साथ आपको security clearance, necessary security clearance भी लेनी पड़ेगी उस पर्सन के लिए जिनके जो किस कंट्री से है, जिनके लैंड बॉर्डर्स जो हैं इंडिया से टच होते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, अब देख लेते हैं सेकंड amendment क्या है। रूल 10 के अंदर ये amendments है सब क्लॉज 1 में, जिसमें एक प्रोवाइजो जो है इंसर्ट कर दिया गया है। पहले क्या होता था फ्रेंड्स, dir-3 हम फाइल करते थे डिन अप्लाई करने के लिए और हमें तुरंत ही डिन नंबर मिल जाता था। लेकिन अब इसके अंदर भी एक प्रोवाइजो ऐड कर दिया गया है पर्सन को जो इंडिया के अंदर director appoint होना चाह रहा है और उसकी नेशनलिटी जो है उस कंट्री की है जो जिस कंट्री का लैंड बॉर्डर जो है वो इंडिया के साथ शेयर होता है। मतलब चाइना, नेपाल, भूटान, इस तरह की जो कंट्रीज़ हैं इनके साथ वो इनमें जो रहता है, तो उस पर्सन को necessary Security Clearance जब तक नहीं मिलेगी उसको डिन नंबर अलॉट नहीं होगा। अगर आपने necessary Clearance, Security Clearance आपको मिल चुकी है तो आप उसको अटैच करिए फॉर्म के साथ और आपको तुरंत डिन नंबर अलॉट हो जाएगा फ्रेंड्स। उसके बाद जो तीसरी amendment है वो दो चीज़ों के अंदर आई है। एक तो dir-2 के अंदर एक लाइन जो है वो इंसर्ट कर दी गई है डिक्लेरेशन के अंदर कि I further declare that, I further declare that I am not required to obtain security clearance. ठीक है, एक लाइन ये ऐड कर दी गई है। और अगर आपको चाहिए तो अगर Security Clearance आपको चाहिए होगी तो I am required to obtain Security Clearance, तो आपको इस पर टिक करना है। I am required to obtain Security Clearance from Ministry of Home Affairs and same has been obtained and I have attached. तो ये लाइन आपको ऐड कर दी गई है dir-2 के अंदर। और इसी के अंदर एक और D I, uh, amendment आई है फॉर्म 3 के अंदर। फॉर्म 3 जो है डिन एप्लीकेशन के लिए है, तो उसके अंदर वेरिफिकेशन क्लॉज के अंदर ये डाला गया है after serial number 3 the following serial number has been inserted. क्या इंसर्ट कर दिया गया है? I am not required to obtain Security Clearance from the Ministry of Home Affairs. ठीक है, और या I am required to obtain Security Clearance and same has been attach. तो ये आपको dir-3 में भी आपको Security Clearance लगानी पड़ेगी। तो ये कुछ चेंजेस किए हैं गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने अभी रिसेंट में। तो आई होप ये इन्फॉर्मेशन आपको अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी है तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए, अपने दोस्तों के साथ भी इस वीडियो को शेयर कीजिए। फिर मिलते हैं इसी तरह की इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ। जय हिंद, बाय बाय, थैंक यू।